Hi everyone, welcome back to our YouTube channel. Friends, आज के इस वीडियो में हम करेंगे अपनी jammu district के बारे में और udhampur district के MCQs। जी हाँ दोस्तों, मैं आपको बता दूं जो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं वो ही इस वीडियो में आपको मिलेंगी। मैं आपको बता दूं जिसमें jkssb question पूछ सकती है या jkssb ने क्वेश्चन पूछे हुए हैं। तो मैं आपको बता दूं, अगर मैं jammu district की बात करूं तो jammu district एक बहुत बड़ी डिस्ट्रिक्ट है और इसके जो अगर मैं बात करूं हिस्ट्री की तो हिस्ट्री आपको इसकी अलग से तो पढ़नी ही पढ़नी है, बट ये जो डिस्ट्रिक्ट वाइज हिस्ट्री चल रही है यानी कि MCQs की सीरीज़ चल रही है, ये भी आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपॉर्टेंट है। सो गाइस, मैं आपको बता दूं जो आपकी एक अलग से हिस्ट्री है, जैसे कि आपकी हिस्ट्री ऑफ जम्मू कश्मीर, ये दोनों <clears throat> रीजन की जो हिस्ट्री है ये आपको अलग से पढ़नी है और ये डिस्ट्रिक्ट वाइज होनी यानी कि आपको एक डीप पोर्शन में आपको मिलने पढ़ने को मिलेगी। ठीक है, अगर हम जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री पढ़ने लगते हैं, अगर डीप डिस्ट्रिक्ट में जाते हैं तो वो हिस्ट्री बहुत लेंथी हो जाती है। तो ये जो है आपकी डिस्ट्रिक्ट वाइज हिस्ट्री पढ़ना, ये एक आपका अलग से अनदर स्टेप है। ठीक है, एक आपको अलग से स्टेप में करनी होगी। तो आज का हमारा ये पार्ट नंबर 4 है जिसमें आज हम करने जा रहे हैं MCQs और दो डिस्ट्रिक्ट के, तो 30 प्लस MCQs हैं, इसमें ज़्यादा हैं। सो jkssb exam जितने भी है, जिसमें भी आपका ज़रूरी नहीं है कि हिस्ट्री ही पूछा जाए, ज्योग्राफिक स्ट्रक्चर्स भी हो सकते हैं, कुछ ऐसी चीज़ें भी हो सकती हैं। तो हिस्ट्री तो जम्मू कश्मीर के रिलेटेड तो जीके में स्पेशल रेफरेंस टू J&K, ये तो आपका एक ट्रेंडिंग टॉपिक बन चुका है jkssb का। तो jkssb हर एग्जाम में ये टॉपिक डालता ही डालता है। तो देखते हैं आज के इस MCQs में बच्चा कितने स्कोर कर पाते हैं। मैं आपको बता दूं कुछ 2-3 क्वेश्चन आपके प्रीवियस डिस्ट्रिक्ट के भी यहाँ पे रखे हुए हैं, वो भी मैं आपको शो करवा दूंगा। बच्चे बस एक ही रट्ट लगाए बैठे हैं कि सर पीडीएफ प्रोवाइड करो। देखो गाइस, कल मैंने 85 क्वेश्चन करवाए आपको, ठीक है। अगर मैं कल आपको वो पीडीएफ प्रोवाइड कर देता जो आज के इंक्लूड हुए आपके, आज 120 तक करेंगे हम, 120 तक जो MCQs करेंगे वो उसका भी इंक्लूड करना होगा। क्या मैं डेली डेली बेसिस पे प्लस करके प्लस करके आपको डेली बेसिस पे MCQs की पीडीएफ प्रोवाइड करूँगा? This is not possible. मैं आपको एक ही पीडीएफ कंपाइल करके दे दूंगा। ये आपकी जल्द ही सीरीज़ खत्म होने जा रही है, सिर्फ 6 लेक्चर इसके बचते हैं। आपको फिफ्थ भी मैं कल प्रोवाइड करने की कोशिश करूंगा। और कल जो आने वाली डिस्ट्रिक्ट होगी वो आपकी डोडा डिस्ट्रिक्ट होगी, जो कि काफ़ी इंटरेस्टिंग डिस्ट्रिक्ट होगी। फिर उसके बाद किश्तवाड़, क्योंकि हमने अगर रामबन पढ़ा पढ़ा था, क्योंकि वो जो रामबन डिस्ट्रिक्ट थी कार्वर्ड आउट हुई थी आपकी डोडा डिस्ट्रिक्ट से, तो उसको चीज़ को पढ़ना ज़रूरी था। ठीक है, तो गाइस मैं आपको बता दूं कि हम पहले जम्मू रीजन को पूरा कंप्लीट करेंगे, यानी कि जम्मू की पूरी डिस्ट्रिक्ट पढ़ लेंगे। ठीक है, डोडा आएगी। कल के MCQs की अगर मैं बात करूं, जो नेक्स्ट MCQs हैं वो आपके हो सकते हैं, आपके देखे कठुआ सांबा वगैरह हो गए। तो कल के जो डिस्ट्रिक्ट है वो होगी आपकी डोडा और किश्तवाड़, ये दो डिस्ट्रिक्ट के MCQs की होंगे आपके कल। ठीक है, जिसमें हम पार्ट फिफ्थ करेंगे, यानी कि जिसमें हमने 10 डिस्ट्रिक्ट अपनी कवर कर ली। और MCQs की तो 150 तक तो MCQs हो ही सकते हैं कल के लेक्चर में। सो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं। बच्चे बोल देंगे सर अब स्टार्ट भी तो करो।
कल एक क्वेश्चन डाला था ग्रुप में किसी ने कि which of the following district is homeland of Sher Duggar. देखिए जब आप जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री पढ़ते हो, यानी कि जम्मू कश्मीर की हिस्ट्री पढ़ते हो, ठीक है, तो आपने देखा होगा कि जब आपकी स्टार्टिंग हुई थी अग्निगर्भ थे जो आपके, जब आप डिटेल हिस्ट्री पढ़ोगे जम्मू की उसमें आपको ये चीज़ देखने को मिलेगी, ठीक है, कि जो शेर डुग्गर था, यानी कि जो शेर डुग्गर यानी कि इनकी जो होमलैंड वो किस डिस्ट्रिक्ट को माना जाता है। देखिए वो मानी जाती है आपकी कठुआ डिस्ट्रिक्ट, यानी कि जब वो रावी के किनारे पर आके बसे थे, वो अपना यहाँ पर सेटअप किया था उन्होंने, तो वो डिस्ट्रिक्ट आपकी कठुआ ही थी, ठीक है। उसके बाद क्वेश्चन है कि Chhota Kashi is located in which district of Jammu and Kashmir, ये आपका सांबा डिस्ट्रिक्ट में है, ठीक है। तो आज का लेक्चर है स्टार्ट हो गया। आज के जो हमारे लेक्चर थे, यानी कि मेरे आज के जो MCQs हैं, ये छोटा क्यों नहीं हो रहा है, ठीक है। Which district of Jammu and Kashmir union territory is known as city of temple, कौन सी डिस्ट्रिक्ट को सिटी ऑफ टेम्पल बोलते हैं? क्या उधमपुर है, जम्मू है? सर इतने इजी क्वेश्चन नहीं आते, क्वेश्चन आने को कुछ भी आ सकता है, एक क्वेश्चन अगर आना होगा तो यही आ सकता है, ठीक है। तो वो है आपकी udhampur district, ठीक है, सॉरी jammu district को सिटी ऑफ टेम्पल बोला जाता है, उधमपुर को नहीं बोलते, ठीक है। चलिए next question, <clears throat> which of the following district is winter capital of Jammu and Kashmir union territory. कौन सी इनमें से जो विंटर कैपिटल है जम्मू कश्मीर की यूनियन टेरिटरी की, क्या वो जम्मू है, रियासी है, उधमपुर है या श्रीनगर है? सो गाइस इसका जो राइट ऑप्शन है वो आपका ए है, आपकी जो जम्मू है वो विंटर कैपिटल है, ठीक है। समर कैपिटल कौन सी है, कमेंट करें। <clears throat> Who was the founder of Jammu, Jammu के फाउंडर कौन थे? राजा गुलाब सिंह थे, बाहुलोचन थे, जम्बूलोचन थे या फिर हरि सिंह थे? जल्दी से बताएं इसका आंसर क्या है कि who was the founder of Jammu, Jammu के फाउंडर कौन थे? जल्दी से बताएं गाइस, जम्मू के फाउंडर कौन थे? तो वो थे आपके राजा जम्बूलोचन, ठीक है। जम्बूलोचन जो थे उनको फाउंडर ऑफ जम्मू का बोला जाता है। City of temple is is known as Jammu, okay, city of temple है वो लोकेट जम्मू को बोला जाता है। Is located on the bank of which of the flowing river in Jammu and Kashmir. कौन सी रिवर के बैंक में ये लोकेटेड है आपका सिटी ऑफ टेम्पल, जिसको जम्मू बोला जाता है, यानी कि जम्मू, सिंपल सी बात करें जम्मू की, जम्मू की, ठीक है। ये कौन सी रिवर के बैंक पे है बताएं जरा गाइस, कौन सी बैंक के रिवर पे है? तो ये है आपके तावी रिवर के, कौन सी रिवर? तावी रिवर के। और आपको मैं बता दूं जो तावी रिवर है आपकी, उसके लेफ्ट और राइट, राइट हैंड साइड अगर मैं बात करूं आपका एक हरि निवास है। कौन है? हरि निवास, जिसको हरि पैलेस बोला जाता है, ठीक है। उसके बाद बोल रहा है कि earlier name of Jammu district, Jammu district का अर्लियर नेम क्या था? क्या वो जम्बो था, जम्पूरा था, जम्बू नगर था या जमुना नगर था? बताएं जरा इसका आंसर क्या है।
सो वो था आपका, जो बच्चे बी ऑप्शन मार्क करें बिल्कुल सही, जम्मू पूरा, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन चलिए, which of the following district is known as land of Dhruva. कौन सी लैंड डिस्ट्रिक्ट है जो जम्मू कश्मीर की, क्या उसको लैंड ऑफ ध्रुवा बोला जाता है? क्या वो जम्मू है, उधमपुर है, किश्तवाड़ है या फिर कुलगाम है? बताइए ज़रा क्या आंसर है इसका। लैंड ऑफ ध्रुवा जो डिस्ट्रिक्ट है वो कौन सी है जम्मू कश्मीर की? तो वो है आपकी ऑप्शन बी udhampur district, ठीक है, udhampur district को बोला जाता है। सो नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि provides the evidence that was once part of the Harappan civilization. देखिए इनमें से कोई डिस्ट्रिक्ट है जो कि एविडेंस प्रोवाइड करते हैं हमें, ठीक है, एविडेंस हमें देते हैं कि जो बोलते हैं कि जो, अ, हड़प्पा सिविलाइजेशन था ये एरिया भी या फिर ये प्लेस भी उनका एक पार्ट बना हुआ था। क्या वो जम्मू है, किश्तवाड़ है, सॉरी अनंतनाग है, किश्तवाड़ है या फिर आपका उधमपुर है? बताएं ज़रा जल्दी से। सो गाइस ये जो है एरिया आपका जम्मू, जम्मू ये बताता है, प्रोवाइड करता है, यानी कि जम्मू में अगर मैं बात करूं अखनूर, अखनूर जो है वो, अ, वहाँ का टाउन प्लेसेस है। जब हम इसकी डिटेल हिस्ट्री पढ़ेंगे गाइस, मैं आपको बता दूं जो जम्मू की, अ, हिस्ट्री होगी, हिस्ट्री कहने का मतलब कि जो डिस्ट्रिक्ट वाइज हिस्ट्री है वो काफ़ी लेंथी है, एक लंबा लेक्चर होगा ये, इसको लास्ट में ही रखेंगे अब। सो ठीक है, इसको जम्मू बोलते हैं, इसका राइट ऑप्शन जम्मू है। ओके, ये क्वेश्चन अगर मैं बात करूं पंचायत कॉन्टेस्टेंट के एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। Who built Dogra last residency 1925 Mubarak Mandi complex in Jammu. दोस्तों ये क्वेश्चन इस तरह से नहीं आया था, बट क्वेश्चन किसी और तरीके से आया था। उन्होंने पूछा था कि डोगरा की लास्ट रेजिडेंसी कौन सी है, क्या वो हरी पैलेस था, मुबारक मंडी कम्प्लेक्स था, क्या था? तो लोगों ने सोचा, बच्चों ने सोचा था, कुछ बच्चों ने, कि हरी पैलेस जो है, क्योंकि हरी सिंह थे जो यहाँ पे लास्ट रेजिडेंस थे डो-, डोगरा के, तो ये वहीं पे सिचुएटेड तक नहीं। दोस्तों आपसे पूछा जाएगा कि मुबारक मंडी जो है लास्ट रेजिडेंसी है, ठीक है, 1925 तक थी जो। इसको बिल्ड करने वाले थे राजा ध्रुवदेव। कौन थे? राजा ध्रुवदेव। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन जो आता है कि according to Rajadarshini in which ruler period Jammu Kashmir has abode of peace. Rajadarshini की अगर मैं बात करूं कि कौन सा ऐसा पीरियड था जो जम्मू का जिसको अबोर्ड ऑफ पीस बोला जाता है, ठीक है, अबोर्ड ऑफ पीस, मालदेव के पीरियड की बात कर रहे हैं, गुलाब सिंह के पीरियड की बात कर रहे हैं, रंजीत देव की या फिर हरि सिंह के? तो जल्दी से अपना आंसर मार्क करें, किस पीरियड की बात कर रहा था ये? तो ये कर रहा था आपका रंजीत देव, नॉट रंजीत सिंह। रंजीत सिंह की बात हम नहीं कर रहे यहाँ पे, रंजीत देव की बात कर रहे हैं, ठीक है। When did Gulab Singh became the Raja of Jammu? Gulab Singh जो थे राजा कब बने जम्मू के, यानी कि उनको राय तिलक हुआ था, तो वो था आपका 1846 में sir treaty of Amritsar sign हुई थी इस टाइम, ये गलत है। 1820 में नो, 1819 में नो, तो ये हुआ था आपके 1822 में। तो दोस्तों मैं आपको बता दूं, इनका जो राज तिलक हुआ था, जिसको बोलते हैं राज तिलक, वो आपका अखनूर में हुआ था। और राजा ऑफ जम्मू ये टाइटल किसने दिया था इनको? वो दिया था रंजीत सिंह ने, ठीक है, रंजीत सिंह ने। याद रखना चीज़ को, इंपॉर्टेंट है। Who was the founder of Vijaypur? Vijaypur नाम तो सुना होगा जम्मू में, गुलाब सिंह हैं उनके फाउंडर, ब्रिजदेव हैं या रंजीत या फिर जोधदेव। जो विजयपुर है उसके फाउंडर, ये मैं पूरा डीप हिस्ट्री में आ चुका हूँ। विजयपुर के जो फाउंडर हैं वो हैं आपके ब्रिजदेव, ठीक है, ब्रिजदेव। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि founder of royal Dogra dynasty in Jammu. Dogra dynasty के फाउंडर कौन है? महाराजा रंजीत सिंह थे, रणवीर सिंह थे, गुलाब सिंह थे या फिर हरि सिंह थे? तो इसका जो राइट ऑप्शन है सभी बच्चों को पता है, ऑप्शन सी। ओके, अब आपसे पूछा जा रहा है कि who was the founder of Dharmarth trust. Dharmarth trust के फाउंडर कौन थे? गुलाब सिंह थे, जोधदेव थे, रण-, रणवीर सिंह थे या फिर रंजीत देव थे? तो जल्दी से बताएं इसका आंसर क्या है। तो वो थे आपके महाराजा गुलाब सिंह, ठीक है। Okay, who passed, sorry, who passed compulsory primary education act in Jammu and Kashmir? किसने ये एक्ट पास किया था कि जो प्राइमरी एजुकेशन होगी ये कंपलसरी होगी? रंजीत सिंह ने किया था, गुलाब सिंह ने, रणवीर सिंह या फिर महाराजा हरि सिंह ने? क्या लगता है आपको इसका क्या राइट ऑप्शन होगा? बताएं ज़रा जल्दी से। तो वो थे आपके, अ, जो मैं एक्ट की अगर पास की बात करूं तो ये किया था आपके महाराजा हरि सिंह ने, ठीक है, कंपलसरी प्राइमरी एजुकेशन एक्ट। उसके बाद बोलता है कि Jammu and Kashmir union territory came into existence. देखिए जम्मू कश्मीर जो यूनियन टेरिटरी था ये कब फोर्स में लाए गए, यानी कि जे एंड के यूटी कब बनी? Twenty first October twenty two thousand nineteen, five August two thousand nineteen, nine August two thousand nineteen या सिक्स अगस्त टू थाउजेंड नाइनटीन। तो जो आपका ये राइट ऑप्शन आपका थर्टी फर्स्ट अक्टूबर टू थाउजेंड नाइनटीन था, यही इसका राइट ऑप्शन है, ठीक है।
रीऑर्गेनाइजेशन एक्ट पढ़ा होगा आपने उसके बारे में। बोलता है कि नेक्स्ट क्वेश्चन की who built Akhnoor fort in Jammu district. Jammu district में अखनूर फोर्ट किसके द्वारा बनाया गया? राजा अगरुल्ला खान ने बनाया, गुलाब सिंह ने, अलाम सिंह ने या फिर रंजीत सिंह ने? दोस्तों ये अखनूर फोर्ट की जो बात कर रहा है ये डिस्ट्रिक्ट जम्मू में है, ठीक है, डिस्ट्रिक्ट जम्मू में है, अखनूर में, अखनूर जो प्लेसेस है वहाँ पे है। तो ये बनाने वाले थे इनको राजा अलाम सिंह, बट इनके जो पिता थे उन्होंने इनकी कंस्ट्रक्शन तो इन्होंने इनकी बात तो बनाने की उन्होंने की थी। Which tehsil of Jammu district is famous for its basmati rice. देखिए जो कौन सी तहसील है जम्मू कश्मीर की जहाँ के बासमती जो राइस हैं वो फेमस हैं, बताएँ ज़रा। राइस जो, राइस जो है स्टेबल फूड है कश्मीर का, आर एस पुरा, आर आर एस पुरा के फेमस बासमती है। Who built the Bahu fort in Jammu district. Jammu district में बाहू जो फोर्ट है वो किसके द्वारा बिल्ड किया गया था? राजा बाहू लोचन ने किया था, जम्बू लोचन ने, अग्निगर्भ ने या फिर नन ने? तो इसका आंसर सभी बच्चों को पता ही है, इसके बारे में बताने की ज़रूरत नहीं है क्योंकि बच्चे बहुत इंटेलिजेंट हैं। तो वो थे बाहुलोचन, ठीक है, बाहुलोचन ने ये बनाया था। Which of the following railway head is the important in Jammu and Kashmir Union Territory? Main railway head की अगर मैं बात करूं वो कौन सा है? ये क्वेश्चन भी क्वेश्चन jkssb ने पूछा है, ठीक है। श्रीनगर है, जम्मू है, उधमपुर है या फिर कटरा है? तो वो आपका जम्मू रेलवे हेड। तो ये जो जम्मू, जम्मू तवी है, जो आपकी जम्मू तवी एक्सप्रेस, ये आपकी लिंक करती है कन्याकुमारी तक, ठीक है, रेलवे रोड की। Oldest temple in Jammu, oldest temple कौन सा है जम्मू में? जल्दी से बताइए इसका आंसर। रणवेश्वर टेम्पल है, पंचभक्त टेम्पल है, रघुनाथ टेम्पल है या फिर पीरखो टेम्पल है? बताएं ज़रा जल्दी से। ये जो रघुनाथ टेम्पल है एक ओल्डेस्ट है, ओल्डेस्ट टेम्पल है, ठीक है। उसके बाद आता है कि which of the following temple cave is known as Jambat गुफा। जम्बात गुफा कौन से टेम्पल की केव को बोला जाता है? वैष्णो देवी देवी केव को बोला जाता है, पीरखो टेम्पल की केव को, या शिवखोड़ी या फिर नाव पिंडिया केव को? जल्दी से बताएं इसका आंसर क्या है। सर ये रियासी में आता है, सर ये शिवखोड़ी रियासी में, सर ये रियासी में। तो right option is Pirkho temple की जो केव है उनको जवामत, जवा, जम्बामत केव बोला जाता है, गुफा बोला जाता है, ठीक है। Harki temple complex situated on the bank of which of the following rivers. Harki जो टेम्पल कम्प्लेक्स है वो सिचुएटेड है कौन सी बैंक के रिवर के?
चिनाब, रावी, उच्च या फिर तावी। तो सो ये जो बात कर रहा है ये आपका तावी रिवर के बैंक में है, जम्मू में। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि founder of Udhampur was Raja Udham Singh and he was son of which of the following king, यानी कि महाराजा किसके बेटे थे उधम सिंह, जल्दी से बताएँ। महाराजा गुलाब सिंह के थे, किशोर सिंह के थे, रणवीर सिंह के थे, प्रताप सिंह के थे। तो सर ये नहीं है, ये गलत हो जाएंगे दोनों ऑप्शन। किशोर सिंह तो इसके फादर थे, यानी कि ये गुलाब सिंह के फादर थे उधम सिंह, ठीक है। Group of temples is located in which district of Jammu and Kashmir union territory? Jammu, Udhampur, Reasi, Samba या बताइए जल्दी से कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है group of temple. So guys Udhampur district के बारे में इतना अभी तक नहीं पूछा जाता है, मैं आपको बात करूँ आपको आपसे, ठीक है। जितना इंपॉर्टेंट है मैं वही चीज़ें लेके आया हूँ, बट मैं डिस्ट्रिक्ट वाइज जब कवर करवाऊंगा तो फिर सारी चीज़ें होल कवर करवाऊंगा, ठीक है। थोड़ा टाइम लग सकता है गाइस, मुझे टाइम चाहिए अभी। अभी एफ ए का भी एग्ज़ाम आ रहा है, उस पर भी फोकस करना ही है बच्चों के लिए। जम्मू, उधमपुर, रियासी या फिर सांबा, बताइए जल्दी से इसका आंसर। तो जो ग्रुप ऑफ टेम्पल्स की बात कर रहा है ये बात कर रहा है क्रिमची टेम्पल की, जो कि लोकेटेड आपके udhampur district में, ठीक है। जो बच्चे उधमपुर के हैं उनको ये इस चीज़ के बारे में पता होगा। Which of the following village in Udhampur also known as land of hundred water spring in ancient time? कौन सा विलेज है उधमपुर में जिसको land of hundred water spring बोला जाता था एंशिएंट टाइम में? क्या वो पंचैरी है, मोंगरी है, चनैनी है या फिर क्रिमची है? जल्दी से बताएं इसका answer. Land of hundred water springs कौन सी विलेज को बोला जाता है जो कि उधमपुर में है? तो वो बोला जाता है आपका मोंगरी को, ठीक है। जो भी बच्चे मोंगरी से हैं उनको पता होगा। Who built Ramnagar fort in Udhampur? Ramnagar जो फोर्ट था वो किसने बनाया था उधमपुर में? तो वो बनाया था सुचेत सिंह द्वारा, ठीक है, ये सभी को पता ही है। एक प्लेस और है नवा महल। नवा महल को बिल्ड करने वाले कौन थे? ये नवा महल आपका उधमपुर में है, ठीक है। तो इसको बिल्ड करने वाले कौन थे? अगरउल्ला खान थे, सुचेत सिंह थे, राम सिंह थे या फिर गुलाब सिंह थे? जल्दी से इसका आंसर आंसर मार्क करें जाइए। तो इसको बिल्ड करने वाले थे आपके राजा राम सिंह, ठीक है। गाइस लास्ट में आपने होनेस्टली अपना स्कोर ज़रूर शेयर करना है कि आपने कितना स्कोर किया। 33 क्वेश्चन है आज के। Important tourist destination Patnitop located in Jammu Udhampur district, name taken from which means. जो इसका नाम है पत्नी टॉप, इसका मतलब क्या है? ठीक है, नाम तो इसका पत्तनदार तालाब, ये भी बिल्कुल सही है। पोंड ऑफ द प्रिंसेस इसका ही मतलब था। इस पत्नी टॉप के पीछे भी आपका एक रहस्य है, वो सभी को पता होगा। जब मैं आपको डिस्ट्रिक्ट वाइज सीरीज करवाऊंगा तब आपको ये चीज़ समझाऊंगा, ठीक है। राइट ऑप्शन इज सी, बोथ।
Udhampur district on the way to Patnitop Kud is also has a number of sweet shops and is famous for. देखिए जब udhampur district में on the way to Patnitop, जब हम पत्नीटॉप की तरफ जाते हैं तो एक प्लेस का नाम आता है वहाँ पे कुद। कुद जो है ये अपने आप में मशहूर है किस चीज़ के लिए? क्या ये देसी घी की बर्फ़ी के लिए मशहूर है, देसी घी पतीसा के लिए मशहूर है, या फिर देसी घी के लड्डू या फिर कलाकंद के लिए मशहूर है? जल्दी से बताएं इसका आंसर। सो गाइस ये सारी की सारी चीज़ें आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगी मिलेंगी, ठीक है। तो ये किस चीज़ के लिए, अ, मशहूर है? तो ये आपका पतीसा के लिए बहुत फेमस है गाइस। ये कुद है, कुद जैसा पतीसा आपको पूरे जे एंड के में नहीं मिलेगा, बाकी की अदर स्टेट की मैं बात नहीं करूँगा। सो गाइस अभी, अ, स्नोफॉल हुआ होगा पत्नीटॉप में, मैं आपको बता दूं कि बहुत ही इंजॉयमेंट है। अगर अभी तक अभी वहाँ पे स्नोफॉल होगा, स्नोफॉल हो या ना हो तो काफ़ी सारी इंजॉयमेंट होती है वहाँ पे। Northern command headquarters located in which district of Jammu and Kashmir union territory? Northern जो कमांड हेडक्वार्टर का हेडक्वार्टर है जो आर्मी का अगर मैं बात करूँ तो वो आपका कौन से डिस्ट्रिक्ट में है? सर गाइस वो आपका udhampur district में ही लोकेटेड है, ठीक है। Mantalai is a picturesque resort in Udhampur district who had set up his ashram to teach yoga to his disciples. So guys जैसे कि मैंने एक स्टोरी बताई थी आपको जब मैंने बात की थी मानतलाई के बारे में, एमसीक्यू सेशन था वो, जब हम बात करेंगे वैसे बात करेंगे। तो वहाँ पे एक बाबा थे, बाबा का नाम मैंने आपको बताया था जो कि एक हेलीकॉप्टर क्रैश में जिनकी मौत हो गई थी। तो उनके पास बहुत पैसा था, बोलते हैं वहाँ पे उस आश्रम में यहाँ पे ये योगा वगैरह ये टीच करवाते थे। वहाँ पे उनकी फ़ोटो भी सामने लगी हुई है। तो वहाँ पे इस, अ, हम बताते हैं आपको कुछ। स्वामी विवेकानंद ये तो नहीं थे सर, स्वामी दयानंद ये भी नहीं थे, तो राइट ऑप्शन है सी, स्वामी धीरेन्द्र ब्रह्मचारी, ब्रह्मचारी थे ये, ठीक है। हाँ तो <clears throat> मैं आपको बता दूं, बोला जाता है इनके पास बहुत पैसा था। अभी मैं रिसेंटली यहाँ पे गया था जून के मंथ में। चलो मैं देखता हूँ मैं आपको ग-, जो यहाँ के इसके पास जो ये बाबा था इसका ये मतलब कि बहुत ही रिच पर्सन था, रिच था। इसने वहाँ पे काफ़ी सारे, अ, मतलब कि अगर मैं बात करूँ तो एक पार्क टाइप है यहाँ पे, अभी भी हिरन वगैरह वहाँ पे डीर जो होती है आपकी वो आपकी यहाँ पे मिलेगी आपको देखने को। वहाँ पे उसकी गाड़ियाँ हैं जो वो भी आपको वहाँ पे देखने को मिलेंगी। और बोलते हैं जो हेलीकॉप्टर है वो भी वहाँ पे था, बट वो टोटली डिस्ट्रॉय हो चुका है। और वो आश्रम भी है। और यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि यहाँ पे योगा सेंटर बन रहा है, ठीक है, योगा सेंटर उधमपुर में, ये बड़ी बात है।
<clears throat> तो जो इनका यहाँ पे सेंटर था, मैं चलो उनके, चलो इनके जो सेंटर है वो आपको दिखाता हूँ मैं आपको। जब मैं सेंट्रली गया था वहाँ पे मैंने कुछ पिक्स रखी हैं अभी तक। सो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हो, यहाँ पे डीर आपको दिखेगी, हिरन। ये उसी के मतलब कि पार्क में रही है, मैंने यहाँ पे इसका फ़ोटो लिया था, देख सकते हो। ये पूरा यहाँ पे आपको नज़र दिख रहा होगा, यहाँ पे वो क्लियर नहीं आया। यहाँ पे ये जो है ये आश्रम था वो, ये जो बहुत बड़ा है ये, जब आप जाओगे यहाँ पे देखोगे तो ये यहाँ से भी दिख रहा है थोड़ा बहुत, ये वाइट वाइट वाला। तो अभी थोड़ी बहुत डेवलपमेंट हुई है यहाँ पे, तो ये देख सकते हो आप। हम्म। सो गाइस ये मैं दिखा देता हूँ आपको, ये है मानतलाई, ठीक है, जिसको मानतलाई बोलते हैं। और इस कुंड की मैंने जब बात की थी अभी, तो ये उधमपुर में ही है, udhampur district में। ये जो कुंड आप देख रहे हो, इसके बारे में मैंने आपको बताया भी था कि ये जो कुंड है इसकी गहराई नापने के लिए क्या-क्या तरीके किए गए थे, ये आपने देखे ही होंगे, ठीक है। मैंने बताया था कि पूरे मोहल्ले की जो रोप थी इकट्ठी करके इसकी गहराई नापी गई थी। बट इसकी ये जो कुंड है ना, यहाँ पे इसको बोला जाता है शिव पार्वती विवाह स्थल, यहाँ पे लिखा भी हुआ है। तो ये मैं स्पेशली दिखा रहा हूँ जो कश्मीर के एस्पायरेंट्स हैं, क्योंकि वो, अ, यहाँ पे विज़िट नहीं किए होंगे। हाँ, ये, अ, जून के मंथ में गया था, तो वहाँ पे काफ़ी इतनी ठंडी हवा थी। अभी तो मैं भी स्नोफॉल होगा यहाँ पे, तो देख सकते हो। ये जो, अ, आउटर वाला है इसमें इतना पानी नहीं होता है, जो इनर साइड वाला है उसमें पानी ज़्यादा है, ठीक है। हाँ, ये जो गाड़ियाँ आप देख रहे हो ना, ये मेरी नहीं है। ये जो मैंने जिसका नाम बताया आपको, ब्रह्मचारी जो ब्रे-, अ, वीरेंद्र, उनकी ये गाड़ियाँ हुआ करती थी, ठीक है। काफ़ी सारी गाड़ियाँ हैं, तो अभी तो फ़िलहाल एक ही पिक, एक ही पिक है ये। तो वहाँ पे छोटी मोटी और भी वो बहुत सारी गाड़ियाँ हैं। अभी यहाँ पे एक हवेली टाइप ही है, भूतिया हवेली कुछ ऐसे बोला जाता है अभी लोगों का कहना है। ये सारा कुछ जो मैंने दिखाया ये स्वामी धीरेन्द्र ब्रह्मचारी का था। और ये कौन सी डिस्ट्रिक्ट में है? udhampur district में है, मानतलाई के प्लेसेस में, ठीक है। अब बोला जाता है कि Ramnagar fort construction completed in the year. Ramnagar जो फोर्ट था उसकी कंस्ट्रक्शन थी वो किस ईयर में कंप्लीटेड हुई थी? वो किसी बच्चे को इसके बारे में पता है तो वो आंसर ज़रूर मार्क करे। क्या वो 1870 में हुई थी, 1850 में हुई थी, 1770 में या फिर 7050 में? तो इसका जो राइट ऑप्शन है गाइस वो है आपका डी ऑप्शन, 7050 में, ठीक है। तो कैसा लगा आज का लेक्चर, मानतलाई के प्लेसेस को जान के कैसा लगा जो मैंने आपको चीज़ें दिखाई? यहाँ पे मैं पर्सनली विजिट कर चुका हूँ, तभी मैंने ये आपको पिक दिखाई है, ठीक है। सो रखते हैं इस वीडियो को फिर यहीं तक, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट वीडियो में कल। तब तक के लिए bye bye and take care. Try करेंगे जल्द से जल्द, अगर मैं एक डिस्ट्रिक्ट का ही MCQs बना के लाऊंगा तो, और ट्राई करूँगा कि दो का ही लाना है, क्योंकि 10 लेक्चर में हमने ये सीरीज़ कंप्लीट करनी है और 20 में हमने थ्योरेटिकल पोर्शन कंप्लीट करना है। सो गाइस मैं आपको बता दूं कि अभी तक हमारी 4 डिस्ट्रिक्ट की थ्योरीज हो चुकी हैं। अगर आपने नहीं देखी है, डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको प्लेलिस्ट का लिंक मिल जाएगा, वहाँ पे विजिट करके हम आप हमारी थ्योरीज भी वॉच कर सकते हो और हमारी MCQs भी वॉच कर सकते हो। और ये जो प्लेलिस्ट है ये फुल होगी आपकी तीस से, ठीक है, तीस वीडियोस उसमें पूरी ऐड होंगी। और एक वीडियो ऐसे ही रखेंगे जिसमें MCQs ही ऐड करेंगे, वो इलेवंथ पार्ट होगा MCQs का, क्योंकि हम जब पूरे थियोरेटिकली पोर्शन कर लेंगे तो एक टॉप फिफ्टी MCQs या ट्वेंटी रखेंगे जिसमें हम पूरी डिस्ट्रिक्ट को कवर करेंगे जिसके MCQs हमसे रहते होंगे, ठीक है। So okay guys, bye bye, take care. और आने वाले एग्ज़ाम जितने भी होंगे jkssb के, सभी क्वेश्चन इसी में से बनने के चांसेस होंगे।